रोज़ सुबह उठकर आप खाली पेट पानी तो ज़रूर पीते होंगे, लेकिन आज हम आपको रोज़ खाली पेट पपीता खाने के अनोखे फ़ायदों के बारे में बताएंगे। विषैले पदार्थों को बाहर। खाली पेट पपीता खाने से हमारे शरीर में विषैले पदार्थों को बाहर करने में मदद करती है। पाचन तंत्र को बेहतर करने और पाचन एंजाइमों की उपस्थिति के कारण आंत को हेल्दी रखने में मदद करता है। कब्ज की समस्या को दूर करता है। पपीता शरीर की पाचन शक्ति को मजबूत करता है और साथ ही पेट में गैस बनने से भी रोकता है। कब्ज के कारण परेशान लोगों को सुबह खाली पेट पपीता खाने से कब्ज की समस्या में तेज़ी से आराम मिलता है। अगर कोई व्यक्ति कब्ज की समस्या से ग्रसित हो तो उसे रोज़ सवेरे खाली पेट पपीता का सेवन जरूर करना चाहिए। शरीर में पोषक तत्वों की पूर्ति करता है। आपको बता दें कि अगर आप रोज़ सुबह खाली पेट पपीता खाते हैं तो इससे आपके शरीर को ज़रूरत के सभी पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, जैसे प्रोटीन, फाइबर, पोटेशियम और विटामिन। रोज़ाना खाली पेट पपीता खाकर आप अपने शरीर में इन सभी पोषक तत्वों की भरपाई कर सकते हैं। और तो और ये आपको एक स्वस्थ और रोग मुक्त लाइफस्टाइल मेंटेन करने में भी मदद करता है। पीलिया रोग को दूर करता है। पीलिया के रोगियों के लिए कच्चा पपीता खाना बहुत ही लाभकारी माना जाता है। यदि कोई व्यक्ति पीलिया जैसे रोग से ग्रसित हो जाता है तो उसे रोज़ाना कच्चा पपीता खाने से इस रोग से छुटकारा पाया जा सकता है। इस रोग के मरीज कच्चे पपीतों को बॉईल कर उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर खा सकते हैं। ऐसा करने से जल्द ही इस रोग से मुक्ति मिलती है। कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करता है। एक्सपर्ट्स की माने तो पपीता में काफ़ी मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो शरीर में मौजूद बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कंट्रोल करता है। अगर नियमित रूप से रोज़ आप पपीता का सेवन करें तो इससे शरीर में मौजूद कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को नियंत्रित किया जा सकता है और बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल भी किया जा सकता है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।